विधानसभा के बजट सत्र के तेरहवें दिन पूर्व सीएम रमन सिंह ने गारे पेलमा कोल ब्लॉक का मुद्दा उठाते हुए रायगढ़ कोल ट्रांसपोर्टेशन के रेट और टेंडर में गड़बड़ी का आरोप लगाया। विधायक डॉक्टर रमन सिंह ने कहा कि ट्रांसपोर्टेशन के लिए दोगुने दर पर टेंडर दिया गया है। उन्होंने सवाल किया कि अतिरिक्त पैसा कहाँ दिया जा रहा है। इसके जवाब में असंतुष्ट भाजपा सदस्यों ने वॉकआउट कर दिया। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा कि किलोमीटर के हिसाब से एसईसीएल खदान के भीतर ट्रांसपोर्टेशन के लिए रेट निर्धारित है। जब पिछली सरकार में टेंडर किया गया और नियम बनाया गया, उसी समय ये कह दिया जाता कि गाइडलाइन के हिसाब से परिवहन होगा, लेकिन साल 2017 में तो आपने ऐसा नहीं किया। जवाब से असंतुष्ट पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा कि कोल निविदा में जो ट्रांसपोर्टिंग का काम है, उसमें भी भारी अंतर है।
सामान्य प्रक्रिया है, जब कोई टेंडर प्रक्रिया होती है और टेंडर प्रक्रिया में वो चाहे एक करोड़ का हो, चाहे दस करोड़ का है, चाहे हजार करोड़ का हो, जो निविदाकार होते हैं उनकी संख्या सामान्यतः तीन होनी चाहिए। मंत्री जी ने जवाब में दिया कि चार लोगों ने निविदा डाली, दो डिस्क्वालीफाई हो गए, बच गए दो, और जो बाकी दो ही बचे उनके बीच में ही टेंडर ओपन किया गया और उस टेंडर की प्रक्रिया में भी हमारी आपत्ति है कि जब तक तीन लोगों के टेंडर में उपस्थिति ना हो तब तक टेंडर नहीं खोला जा सकता। इसमें नियम कानून प्रक्रिया को ताक में रख के काम किया गया है।
इससे पहले प्रश्नकाल के दौरान सदन में कटघोरा वन मंडल परिक्षेत्र में हाथियों के हमले की गूंज उठी। कांग्रेस विधायक मोतीराम साहू ने हाथी के हमलों से लोगों और फसलों को हुए नुकसान का मुद्दा उठाया। जनहानि और क्षतिग्रस्त मकानों का मुआवजा राशि बढ़ाने की मांग की। जवाब में वन मंत्री मोहम्मद अकबर ने बताया कि मृतकों के परिजनों को पहले चार लाख रुपए मुआवजा दिया जाता था, जिसे बढ़ाकर छह लाख किया गया है। क्षतिग्रस्त मकान का मुआवजा बढ़ाने के संबंध में विचार किया जा रहा है।